होली आते हम लोग बहुत सारे पापड़ तो ज़रूर बनाते हैं, लेकिन एक चीज़ अगर कोई पापड़ बने ना बने लेकिन आलू के चिप्स तो ज़रूर बनते हैं होली पे, क्योंकि ये होली की खासियत है कि अगर हमने आलू के चिप्स नहीं बनाए तो होली अधूरी सी लगती है। तो यहाँ पे देखिए कितने बढ़िया यहाँ पे चिप्स बन के तैयार हुए हैं और काले नहीं हैं बिल्कुल, देखिए कितने बढ़िया से फ्राई हो रहे हैं। तो आप भी आलू के चिप्स बाज़ार से लाने की बजाय घर में बनाएं और बहुत ही हेल्दी तरीके से बनाएं और उसको घर में बना के कई सारा बना लीजिए और उसको स्टोर करके रख सकते हैं। हेल्दी भी रहेंगे और आपको नुकसान भी नहीं पहुंचाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने कुछ चिप्स फ्राई करके रखे हैं और देखिए कितने बढ़िया, कितने क्रंची बन के तैयार हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए अब मैं आपको बताती हूँ कि आगे चिप्स कैसे बनाना है। ये देखिए बहुत ही सिंपल तरीका है। सबसे पहले देखिए पतीले में एक पानी, बड़ा पतीला मैंने पानी का बिठाया है, उसमें सेंधा नमक दो बड़े चम्मच में डाल रही हूँ सेंधा नमक, ठीक है। अब यहाँ पे ये पानी जब मैंने नमक डाल दिया तो हम यहाँ पे इसको अपना गर्म होने देंगे पानी को। यहाँ पे पहले अच्छे से मिला दिया और यहाँ पे मैं अब खूब सारे आलू का चिप्स बनाने वाली हूँ। तो ये मैंने यहाँ पे लिए हैं ढाई किलो आलू, ये हैं बड़े वाले आलू लेने देखिए इस तरीके से, जिसका छिलका ना बहुत सॉफ्ट हो, मतलब हल्का हो, मोटा छिलका ना हो। छील लेते हैं इसको और अच्छे से छीलना है। ये देखिए इस तरीके से, कोई भी इसमें जो छिलका है ना वो रहना नहीं चाहिए। तो यहाँ पे छील के इसको मैंने देखिए पानी में रखा है। ये ढाई किलो है, ढाई किलो का मैं बाद में और तैयार करूँगी क्योंकि परात में आएंगे नहीं। अब यहाँ पे देखिए कटर ले लिया है मैंने, चिप्स कटर, आपके पास जो भी है मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। अब देखिए इस तरीके से इसको मैंने सारे जो हैं यहाँ पे घिस लिया है यहाँ पे। और अब इसको देखिए कितना बढ़िया से यहाँ घिस के तैयार हुआ है। अब इसको मैं ना चार पाँच पानी से अच्छे से धो लूँगी। तो यहाँ देखिए सारे कट गए हैं और अब मैं इनको यहाँ पे धो लेती हूँ। बड़े बड़े चिप्स आलू ये लेंगे ना तो इस तरह से बड़े बड़े यहाँ पे चिप्स निकल के तैयार होंगे। देखिए पानी भी गर्म हो गया है, अब चिप्स यहाँ पे डाल देते हैं। ये देखिए तो ढाई किलो का मैं एक बार में बना रही हूँ और फिर दोबारा ढाई किलो का मैं दूसरी बार में बनाऊँगी। तो आपको इतना डालना है आलू का चिप्स इसमें कि बस थोड़ा सा जब इसको हम चलाएँ तो आराम से चलने लगे, ऐसा नहीं कि एक में ही भसड़ हो जाए, ऐसा नहीं करना है कि चला भी ना पाओ। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से खोल खोल के आलू को डाल देना है यहाँ पे। और इसके बाद जब इसको हम डाल देंगे तो उसको हमें चलाना है। देखिए इस तरीके से आलू हमें खोल खोल के डालना है चिप्स को। अब देखिए इसको मैंने चलाना है, हाई फ्लेम पे रखेंगे हीट को। और उसके बाद यहाँ पे देखिए इसको बीच बीच में चलाना है, क्योंकि अगर आपने चलाया नहीं, ऐसे ही छोड़ दिया तो नीचे के गल जाएंगे पक्के और ऊपर के ऐसे ही रह जाएंगे। तो इसको बीच बीच में आपको चलाना बहुत ज़रूरी है यहाँ पे। और मैं बताती भी हूँ आपको कि इसको किस तरीके से पता चले कि आलू हमारे अच्छे से हो गए हैं, ज़्यादा गल ना जाएँ और ज़्यादा मतलब बेकार ना हो जाएँ इस तरीके से, और कच्चे भी ना रह जाएँ। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसको बीच बीच में चलाते हुए यहाँ पे तैयार करना है। तो देखिए यहाँ पे आलू के चिप्स को मैं बीच बीच में चला रही हूँ ताकि ये सारे साइड से अच्छे से यहाँ पे पक जाए। तो बस यहाँ पे देखिए अब ये तैयार है, लेकिन इसको पता कैसे करें कि ये हो गया है तैयार आलू का चिप्स। तो एक आलू का चिप्स हम लेंगे और उसके बाद से फिर हम यहाँ पे चेक करेंगे। देखिए किस तरह से मैं आपको बता देती हूँ। और एक बार के आलू वाले मैंने आपको यहाँ पे ज़्यादा आलू लिए हैं तो आपको यहाँ पे ना दस से पंद्रह मिनट लग जाएगा। देखिए मैंने धो लिया इसको और मैं इसको दबा रही हूँ ना, तो ये देखिए अब मैं खोलूँगी तो ये टूटेगा नहीं पूरा। ये देखिए इस तरीके से ये साबुत है, टूटा नहीं है, अलग अलग नहीं हुआ, तो इसका मतलब ये सही है। अब मैंने गैस बंद कर दिया है और इसको ना एक मैं टोकरी में निकाल ले रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से, ताकि पानी छन जाए, पानी छन जाना चाहिए इसका सारा। और यहाँ पे सारा निकाल लूँगी और फिर इसको ना तुरंत यहाँ पे हम धूप में सूखने के लिए डाल देंगे, क्योंकि एक के ऊपर एक रहेगा, क्योंकि ये गर्म है तो इसका प्रोसेस चालू रहेगा पकने का। तो देखिए अब दोबारा से मैंने यहाँ पे इसमें पानी नहीं डाला है, थोड़ा गर्म कर लिया है गैस को चालू करके। और उसके बाद से मैं फिर से सारे जो ढाई किलो बच गया था वो मैं डाल दे रही हूँ सारा इसमें। तो देखिए अब ये भी देखिए एक बार चेक करते हैं, तो ये भी देखिए इसको मैं फोल्ड कर रही हूँ तो ये देखिए टूटा नहीं है। तो ये आलू का चिप्स बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए अब सारे आलू को मैं जा रही हूँ धूप में सुखाने। देखिए सूख गए हैं सारे आलू, यहाँ पे सूख के तैयार हो गए हैं, देख सकते हैं जैसे कि। तो बहुत ही इजी है और एक दिन की धूप में अच्छे से धूप आ रही हो तो एक दिन में ये बहुत आसानी से सूख जाते हैं, एक ही दिन में। ऐसा झंझट नहीं है कि बार बार आपको सुखाने की ज़रूरत है, क्योंकि हल्के होते हैं ये। अब इनको देखिए फ्राई कर रही हूँ मैं, तो देखिए कितने बढ़िया से फ्राई हो रहे हैं, डबल हो जा रहे हैं साइज़ में अपने। और देखिए कितने बढ़िया से चिप्स यहाँ पे तैयार हो रहे हैं। इसलिए मैंने कहा आपको कि बड़े वाले आलू लीजिएगा चिप्स के लिए, और जिसका छिलका जो है पतला हो, मोटा छिलका ना हो, पतले छिलके वाला आलू ही आलू चिप्स के लिए बढ़िया होता है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से सारे जो मैंने कुछ हैं आलू के चिप्स यहाँ पे फ्राई करे हैं, और मेरे बच्चों को और बड़ों को सबको बहुत पसंद आया है, क्योंकि मैं अक्सर बनाती हूँ और होली का मैं वेट करती हूँ कि कब आए को मैं बना के रख लूँ अच्छे से। और सेंधा नमक इसलिए डाला ताकि आप नवरात्रों में भी इसे खा सकें, तो सफाई से बनाइए और अच्छे तरीके से। यहाँ देखिए कुछ मैंने चिप्स यहाँ पे फ्राई करके रखे हैं और देखिए एकदम कुरकुरे बन के तैयार, ऐसा नहीं है कि सौगी है या कुछ ख़राब हो गया है या काला पड़ गया है, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए कितने क्रंची और बढ़िया बन के तैयार हुए हैं। तो आप भी इन्हें घर पे इसी तरीके से बनाइए और स्टोर करके रख सकते हैं आप काफ़ी दिनों के लिए। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले टिल then bye.